ओम शांति। आज आपका 143वें दिन का ईश्वरीय वरदान और परमपिता परमात्मा आज के वरदान में हमें एक तरीका सिखाते हैं जिससे कि हम अपने जीवन में सेल्फ रिस्पेक्ट या औरों से भी रिस्पेक्ट पा पाएँ। लेकिन सबसे पहले सेल्फ रिस्पेक्ट और हमारे मन में दुविधाएँ ना हो, तो मन भी शीतल हो, मन भी शांत हो। तो उसका तरीका देखें, बाबा कहते क्या हैं आज। बाबा कहते हैं वरदान में सोचना, बोलना और करना, जो सोचा, जो बोला और जो कार्य किया, कर्म किया, तीनों को समान बनाने वाले, एक बराबर बनाने वाले सर्वोत्तम पुरुषार्थी भव। आज की दुनिया में इसी चीज की तो कमी है, तभी तो हम किसी पे भरोसा नहीं कर पाते। तो परमात्मा कहते हैं लेकिन अपने आप को भरोसेमंद बनाने के लिए सोचना, बोलना और करना बहुत जरूरी है। और लोग आपको भरोसेमंद माने ना माने, लेकिन आपके मन के अंदर दुविधाएँ ना हो कि आप बोले कुछ और सोचे कुछ और करें कुछ। उस कारण से आपका मन दुविधा में आता है, आपके मन के अंदर विचार चलते हैं और आपको गिल्ट फीलिंग होती है। तो परमात्मा कहते हैं, इसको विस्तार में देखें क्या। बाबा कहते हैं सभी शिक्षाओं का सार है, जो भी शिक्षाएँ हैं, चाहे दुनियावी की शिक्षाएँ हों, चाहे हमारे परमात्मा की दी हुई आध्यात्मिक शिक्षाएँ हों, उसका सार क्या होता है कि कोई भी कर्म से देखने, उठने, बैठने, चलने, सोने से फरिश्तापन दिखाई दे। कि आप जो भी कर्म कर रहे हो, फरिश्ता मतलब हल्का बिल्कुल, और हल्का तभी रह पाएँगे, फरिश्ता तभी बन पाएँगे जब हम सत्य मार्ग पर चलेंगे, परमात्मा के दिए हुए डायरेक्शन पर चलेंगे। और फरिश्ते ऐसे नहीं होते कि सोचते कुछ है, बोलते कुछ है और करते कुछ है। फरिश्ते ऐसे नहीं होते कि जो कि हवा में उड़ने वाले सफेद पंख लगाए हुए कुछ अलग ही दुनिया के लोग हों। परमात्मा कहते हैं आप ही फरिश्ता हो, आप किसी की मदद करते हो, आप किसी को सही दिशा दिखाते हो, परमात्मा से जोड़ते हो, तो आप ही फरिश्ता बन जाते हो। आप कितने अच्छे फरिश्ते हो उस पे किस पे डिपेंड करता है कि आपका सोचना, बोलना और करना एक बराबर हो। तो देखें बाबा कहते क्या है और आगे, हर कर्म में अलौकिकता हो, दुनियावी तरीके से नहीं कि मेरे को किसी की मदद करनी है कि मुझे फायदा क्या हो रहा है। फरिश्ते वैसे नहीं होते हैं। मुझे नाम मान शान मिला कि नहीं मिला, एक बारी तो किया, उसके बाद में सेवा दूसरी बारी तीसरी बारी नहीं करी क्योंकि मेरे को किसी ने कुछ बड़ाई नहीं करी, तो वो भी नहीं होना चाहिए। मैं उसकी क्यों मदद करूं, वो इंसान ही गलत है, वो इंसान के पास में तमीज़ नहीं, उस इंसान के पास में बोलने की सोचने की तमीज़ नहीं है, या उस इंसान को उठने बैठने की तमीज़ नहीं है। ये चीज़ें नहीं देखनी है। परमात्मा कहते हैं आप सेवाधारी हो, आपको अपने कर्म करते रहने हैं, बाकी आत्माएँ अपने कर्म करेंगी अपने अनुसार, लेकिन आपका कार्य है सेवा करना क्योंकि आप फरिश्ते हो। फिर बाबा कहते हैं कोई भी लौकिकता कर्म व संस्कारों में ना हो।
लौकिकता ना हो उसमें, ऊंच नीच की बात ना हो, अच्छे भले की बात ना हो, मैं ही बेहतर हूँ, मैं ही बेहतर कर सकता हूँ, मेरे को ही सब कुछ आता है, ये होगी लौकिकता की बातें। मेरे को ही परमात्मा ने गुण दिए हैं, बाकी सब बेकार है, मुझे बुद्धि दी है, बाकी किसी की नहीं है बुद्धि। ये चीजें ना हो, क्योंकि उसमें दिल और दिमाग, मतलब बुद्धि और दिल का बैलेंस नहीं होता ऐसी सोच में, तो उसको कहते हैं लौकिकता वाला कर्म करना। फिर बाबा कहते हैं सोचना, करना, बोलना सब समान हो। वो कब हो पाएगा? जब मन साफ होगा, दिल साफ होगा और परमात्मा से पूछ करके हम कर्म किया करेंगे, चाहे वो बोलने का कर्म हो, चाहे उठने का, बैठने का, सोने का, खाने का, पीने का, कर्म करने का, कमाई करने का, हर चीज में परमात्मा से पूछ करके कि बाबा ये जो सोच रहा हूँ या सोच रही हूँ वो ठीक है, इसका रिजल्ट ठीक रहेगा, किसको नुकसान तो नहीं पहुंचेगा, ये चीजें सोच करके कर्म करना, यही तो मेहनत है आध्यात्म में। फिर बाबा कहते हैं ऐसे नहीं कि सोचते तो थे कि यह ना करें लेकिन कर लिया, कि हमारा कर्मेंद्रिय के ऊपर कंट्रोल नहीं रहा, आंखें बुरा ना देखें लेकिन देख लिया, बुरा ना बोलें बोल दिया, बुरा ना खाएं, गंदा ना खाएं खा लिया, बुरा ना सुने लेकिन चटपटी अटपटी बातें सुनने का मन करता है तो सुन लिया, किसी बुराई सुन ली, हाथ पैर से कुछ बुरे कर्म ना करें लेकिन वो भी हमने कर लिया। तो परमात्मा कहते हैं ऐसे नहीं कि सोचते तो थे कि यह ना करे लेकिन कर लिया। फिर बाबा कहते हैं जब तीनों ही एक समान और बाप समान हो तब कहेंगे श्रेष्ठ व सर्वोत्तम पुरुषार्थी। बाप समान मतलब परमात्मा धरती पर आकर के हमें ब्रह्मा के तन में प्रवेश कर करके दिखाते हैं कि कर्म कैसे करने हैं, और जो आत्माएं हैं जो कि धन संपत्ति में लिप्त हैं, अपने तन की खूबसूरती, देह के अभिमान में, लौकिकता की प्राप्तियों में जो लिप्त हैं, वो आत्माएं पहचान ही नहीं पाती कि कलयुग के अंत में परमात्मा धरती पर आ चुके हैं और ऑलरेडी कर्म करके दिखा करके आए और गए और फिर आते जाते रहते हैं। तो परमात्मा कहते हैं मैं आकर के ये ज्ञान देता हूं तुम्हें, ये सारी सद्बुद्धि देता हूं तुम्हें, ताकि तुम एक उत्तम पुरुष बनो और अच्छा पुरुषार्थी बनो, क्योंकि ये ज्ञान है अगले जन्मों के लिए, इक्कीस जन्मों के लिए, केवल एक जन्म के लिए नहीं। ये जन्म तो हमारा सुखी बन ही जाता है, लेकिन साथ ही साथ हमारे अगले जन्म भी बहुत खूबसूरत हो जाते हैं। तो बाबा कहते हैं जब तीनों ही एक समान और बाप समान हो, क्या सोचना, बोलना और करना, तब कहेंगे श्रेष्ठ व सर्वोत्तम पुरुषार्थी। आज इंसान अपनी उम्र के हिसाब से रिस्पेक्ट मांगता है औरों से, कहता है कि मैं तो बड़ा हूं घर का या बड़ी हूं घर की, या मैं ऊंचा हूं या मैं बॉस हूं, मेरे को इतने साल हो गए कर्म करते हुए, या इस जॉब में मेरे को इतने वर्ष हो गए। वो रिस्पेक्ट डिमांड करता है। लेकिन परमात्मा कहते हैं जो व्यक्ति सोचता, बोलता और करता एक समान है, उसको सच्ची रिस्पेक्ट मिलती है, चाहे वो छोटा हो उम्र में चाहे बड़ा हो, क्योंकि करने वाला तो कौन है? आत्मा, जिसकी कोई उम्र ही नहीं होती। तो आप बड़े हैं वो किस हिसाब से पता चलता है कि आपका सोचना, बोलना और करना पवित्र हो, सही हो और सही दिशा दिखाए औरों को भी।
तो आज का ये वरदान, ईश्वरीय वरदान, इसके बारे में गहराई से सोचिएगा, आप आपके जीवन में मेडिटेट करिएगा उसके ऊपर, और आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें, घर में रहें। ओम शांति।